आप सभी को प्रभु येसु मसी के नाम में जे मसी की दोस्तों दोस्तों आए दिन मसीलियों के उपर ये जो पैसा दे कर और बहला फुसला कर धर्मांतरन करने का एलिगेशन लगाया जाता है इन बातों में कितनी सचाई है हम सभी जानते हैं हम लगातार अपने चैनल पर धर्मांतरन से संबंदित वीडियो बनाते आ रहे हैं और हमारे उन अभिस्वासी भायवेहनों को जो इस ब्रह्म में जीते हैं कि क्रिश्चन्स का उदेश सक्केवल हिंदूओं का धर्म परियोर्तन कराना है हम उन्हें बताने की कोशिस करते हैं कि क्रिश्चनिटी कोई धर्म नहीं है और ना ही पर्मेश्वर ने इस दुनिया में कोई धर्म बनाया है येसु मसी किसी के धर्म को बदलाने वाले इस्वर नहीं वलकि वो सच्चा और जीवित पर्मेश्वर है और उसने आपके और हमारे पापों के लिए अपना जीवन क्रूज पर दिया ताकि हम सब उनके द्वारा उद्धार पाएं लेकिन हमारे देश के बहुत सारे अविश्वासी भाई बहन येशु मसी की सच्चाई को जानने और समझने के वज़ाए येशु मसी और उन्हें अनुसरार करने वाले यानि मसीहों से बहर नफरत करते हैं जैसा कि एक समय में पॉलूस मसीहों से नफरत करता था हमारे भारत में क्रिश्चन्स का नाप सुनते ही कई न कई उन्हें लोगों का धर्मांतरन करने वाले अपराधी की रूप में समझा जाता है दोस्तों अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाने जा रहा हूँ जिसमें एक महिला पत्रकार जारखन के एक आदिवासी व्यक्ति से सवाल करती है कि क्रिश्चनिटी को कबूल करने से आपको क्या मिला तब उस व्यक्ति ने कहा कि मैं पागल हो गया था इधर उधर दोड़ता रहता था फिर जब मैं क्रिश्चनों के पास गया तो उन्होंने मेरे लिए प्रातना की और आप मैं ठीक हूँ लेकिन इसके बाद भी वो महिला पत्रकार इस पर क्या कहती है आप पहले उस वीडियो को देखिए बाब आपका नाम क्या है मौलिंदो किसकू ये इनका घर है है वो दिखा ही है और ये 2000 में कण्वर्ट हुए गिस्चने है और जब मैंने इनसे पूछः कि क्या कुछ ववशना कैसी है यहां दोने कहा जी मोधी जी तो हमें कुछ नहीं देते जब मैंने इनसे पूछः की आपको Christianity कि कुबूल करने में में fascinating में क्या मिला तो उन्हों ने बोला जो हम हमारी जो पहले पूजा होती थी उसमें कबूतर और बक्री लगता था जो कि थोड़ा हमारे लिए महंगा पड़ता था और हमने क्रिश्चेनटी इसले कबूल की चुकि हमारे ले सस्ता पड़ता है से फिसुमसी का नाम लेते हैं और कैस पूजा होती है उसमें हम पागोल हो गया था इधर तर घुमते थे दोड़ते थे तो क्रिश्चान के गए तो हमको बक्तिसमा दिया तो हमारे चुटकारा मिला चुटकारा मिला जैसे वो रील देखना ना बोलने लगी तो वैसा ही सिस्ट्रम यहां पर विप सोची इन का हाल किस तरीके से यह लोग रहते हैं ने क्रिश्चेनिटी को इसलिए कबुल किया क्योंकि उनकी जो पहले पूजा हुआ करती थी हो सकता है दोस्तो इसके लिए उन्हें अपने देपताओं के पास ले जाया गया होगा या फिर बली के लिए जानवर खरीद ना पाने की कारण बाद में वो क्रिच्चनों के पास गये होगे तब वहाँ पर उनके लिए येसु मसी से प्रात्मा की गई होगी तब उन्हें चंगाई मिली होगी क्यूंकि येसु मसी के नाम में सामर्थ है हम सभी लोग जाते हैं येसु की नाम से दुष्टा आत्मायद डरती है जैसा कि हम बाइबिल में बढ़ते हैं और दोस्तों इस ब्यक्ति को वहाँ पर ये भी बताया गया होगा कि देभी देपताओं को किसी भी प्रकार की जानवर की बली देने की जरूरत नहीं है इससे किसी को भी कोई छुटकारा नहीं मिलता क्यूंकि येसु मसी जो पुत्र परमेस्वर के रूप में है उसने संसार के हर एक मनुस्य के लिए अपने आप को ही क्रूस पर वलिदान कर दिया ताकि उसकी लहू बहाय जाने के द्वारा हम सभी को पापों से छुटकारा मिले इसलिए मेरे प्योज जो कोई भी यहाँ पर केवल कोई हिंदू, मुसलिम या क्रिश्चन नहीं वलकि संसार का कोई भी येशु मसी पर विश्वास करके उसके क्रूस वलिदानों द्वरा मिलने वाली छमा को सुखार करता है निश्चे ही उसे पापों से छुटकारा मिलता है, उसका उद्धार होता है और उसे अनंत जीवन मिलता है और यही सत्य है आई होप दोस्तों आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और चेनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं और नए वीडियो के साथ परमेश और आपको रामे समभाल कर रखें, आमी